नमस्कार, आप देख रहे हैं News galaxy. मैं हूं आपका दोस्त आसिफ सिद्दीकी। इस बुलेटिन में आपका स्वागत है। चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं देश और दुनिया की। दुनिया भर में अब तक 2 करोड़ लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। 1 करोड़ 29 लाख लोग अब तक रिकवर हुए हैं, जबकि 7,34,000 संक्रमितों की अब तक मौत हुई है। देश में अब तक 22,26,000 लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। 15,44,000 अब तक रिकवर हुए हैं। 44,597 लोगों की अब तक मौत हुई है। मध्य प्रदेश में 39,891 लोग अब तक कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। 29,674 अब तक रिकवर हुए हैं। 1,015 संक्रमितों की अब तक मौत हुई है। निमाड़ में 3,045 लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। 2,574 अब तक रिकवर हुए हैं। 344 अब तक एक्टिव हैं, जबकि 71 लोगों की अब तक मौत हुई है। खंडवा में युवक की हत्या के बाद पुलिस बोली अफवाहें ना फैलाएं, निकाला शांति मार्च। पुलिस बोली जल्द ही पकड़ लेंगे आरोपियों को। खंडवा शहर में लगातार हो रहे जानलेवा हमलों के बीच लोगों का आक्रोश फूटने लगा है। सोमवार सुबह एक युवक की हत्या के बाद शहर में लगभग तनाव का माहौल है। इसी तनाव को देखते हुए पुलिस ने शहर के संवेदनशील इलाकों में बड़ी संख्या में पुलिस बल के साथ फ्लैग मार्च निकाला। एक और जहां पुलिस ने आरोपियों की तलाश में सघन तलाशी अभियान चला रखी है, वहीं पुलिस इस घटना का विरोध कर रहे लोगों से भी घिरी हुई है। आरोपियों को पकड़ने के लिए पुलिस लगातार दबाव में है। ताज़ा घटना के बाद से शहर में तरह तरह की अफवाहें फैल रही हैं। इन अफवाहों को देखते हुए एसपी विवेक सिंह ने लोगों को आगाह किया है कि वे किसी भी अफवाह पर ध्यान न दें, पुलिस जल्दी ही आरोपियों तक पहुंच जाएगी। बताते चलें, सोमवार सुबह 7 बजे सब्जी के एक फुटकर व्यवसायी धनराज पिता भैयालाल को दो लोगों ने पंधाना रोड स्थित सब्जी मंडी के सामने चाकू से गोद दिया था। दोपहर में इलाज के दौरान धनराज की मौत हो गई थी। खंडवा में नहीं थम रही है कोरोना की रफ्तार, जानिए क्यों बढ़ रहा है संक्रमण का दायरा। खंडवा जिले में कोरोना संक्रमण की रफ्तार थमने का नाम नहीं ले रही है। जिले में सोमवार को 8 नए पॉजिटिव मरीजों की पुष्टि की गई है। एपिडेमियोलॉजिस्ट डॉक्टर योगेश शर्मा ने बताया कि जिन मरीजों में कोरोना संक्रमण की पुष्टि हुई है उनमें चंपा तालाब क्षेत्र और नर्मदापुरम कॉलोनी के 2-2 मरीज शामिल हैं। इसके अलावा गणेश तलाई, ब्रजनगर के साथ ही पटाजन, नर्मदा नगर के संक्रमित भी शामिल हैं। बताते चलें, नर्मदा नगर में ये पहला मामला है। वहीं सोमवार को खुले बैंकों में जिस तरह लोग एक दूसरे से सटकर खड़े थे, ये वही कारण है जिनसे कोरोना संक्रमण की बढ़ोतरी हो रही है। आनंद नगर स्थित एसबीआई शाखा पर सोमवार को भारी भीड़ देखी गई। यही स्थिति अमूमन सभी बैंकों में निर्मित हो रही है।
सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं होने से पूरे शहर में यही स्थिति निर्मित हो रही है।
पालकी में सवार होकर निकले ज्योतिर्लिंग भगवान ओंकारेश्वर, किया नगर भ्रमण।
सोमवार को भूत भवन ज्योतिर्लिंग भगवान ओंकारेश्वर पालकी में सवार होकर नगर भ्रमण पर निकले। सवारी मंदिर से रवाना होकर कोटि तीर्थ घाट पर पहुंची। यहां विद्वान पंडितों द्वारा वेद मंत्रोच्चार के साथ पूजन अर्चन कराया गया। आरती के बाद भगवान को नौका विहार कराया गया। नर्मदा में नौका विहार के बाद ओंकार घाट पर पालकी उतारी गई। यहां से मुख्य बाजार होते हुए पालकी वापस मंदिर पहुंची। मार्ग पर ओंकार महाराज का सभी श्रद्धालुओं ने अभिवादन कर आरती उतारी।
अब कम लक्षणों वाले संक्रमित मरीजों को किया जा सकेगा होम आइसोलेट, स्वास्थ्य विभाग ने जारी किए दिशा निर्देश।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड-19 के पॉजिटिव मामलों को भी होम आइसोलेशन का विकल्प दिया है। देश में बढ़ती पॉजिटिव मरीजों की संख्या को देखते हुए पहले जारी होम आइसोलेशन संबंधी निर्देशों में कुछ बदलाव किए गए हैं। आयुक्त स्वास्थ्य डॉक्टर संजय गोयल ने सभी कलेक्टर्स को होम आइसोलेशन संबंधी दिशा निर्देश के पालन करने के निर्देश दिए हैं। नए निर्देशों के अनुसार लक्षण रहित पूर्व रोग सूचक अति मंद लक्षण वाले संक्रमितों को घर पर सेल्फ आइसोलेशन की समुचित व्यवस्था के साथ होम आइसोलेट किया जा सकता है। संक्रमित होम आइसोलेशन लायक है या नहीं, इसकी पुष्टि उपचार करने वाले डॉक्टर करेंगे। होम आइसोलेट व्यक्ति को 10 दिनों में लक्षण रहित होने तथा 3 दिनों में बुखार रहित होने के बाद डिस्चार्ज किया जा सकेगा।
तो देश और दुनिया की ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिए। आप देखते रहिए News galaxy. मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार, शब खैर, शुभ रात्रि।